हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टो मैं चाहिनल आज मैं आपके लिए मोमोस की रेसिपी लेकर आई हूँ चलिए स्ट्राट करते हैं मैंने दो कप मैदा लिया है उसमें दो चम्मच प्रिफाइंड और डाला है स्वाद के अनुसार नमक डाल लेना है और इसे अच्छी तरह मिलाकर थोड़े थोड़े पानी देकर इसकी एक अच्छी डो त्यार करेंगे देखिए यह डो रेडी है इसे तस मिनट के लिए छोड़ देंगे हम इदर मोमोस की चट्पिंग के त्यारी कर रहे हैं एक पैन में पानी में चार टमाटर चार पान सुखी लाल मुच डालकर गोबलने के लिए छोड़ते ना है मैंने एक पैन में मोमोस स्टफिंग के लिए लसन पत्ता गोभी तो हलका सा सौते कर रही है इसमें थोड़ी सी ग्रेट क्योंगी गाजर डालकर अच्छी तरह से भून लेना है अलका पानी सुखने तक इसमें मैं सौत के नुज़ार नमक डाल रही है अच्छी तरह से इसे भून ले इसमें चिली सॉस एक चमच सोया सॉस एक चमच डालकर अच्छी तरह से मिला लेना है और हलका सुख जाने तक पॉल्मिंग यह देखिए मेरी स्टाफिंग बड़ी है इसे हम रंडा करने के लिए रंडा होने तक एक प्लिट में विकार लेते हैं अब मुणू के लिए सूप की तैयारी कर रहे हैं दो चमच मैंने कॉन्फला पावडरी आगे एक पैन में एक चमच रिफाइन और उसमें ग्रिस्ट्राव गाजे सौटे कर लेना है थोड़ी सी पत्ता वो भी ग्रेट की हुई और हाँ यह आप मेडियम फ्लेम पे ही पकाएं उसके बाद मैंने नमक डाला है हरे मिर्च मिला लेंगे और दो कब पानी मैंने मिलाया है ऐसे उबलने के लिए डाकते आप और जो चट्नी के लिए मैंने त्यारी किया है देखिए भी तरह पक चुका है सूप भी लगभग उबल गया है अब इसमें हम एक कटोरी में जो मैंने कॉन फ्लोर पाड़र गोल कर रखा था उसे डाले भी और दीरे-दीरे मिलाते रहेंगे कि छोड़ना नहीं है नहीं तो लंस पढ़ जाएंगे चलाते रहना है आपको जब तक कि एक उबाल आ जाए देखिए अब एक कुपाल आ गया है, इसमें में सोया सॉस एक चमच, टोमेटो सॉस दू चमच, विलाकर अच्छी तरह से चला ले रहे हैं बिलकुल यह एक ची तरह सूप बल गई है, मैंने एक पैन में पानी चड़ाया है, एक जाली में एक टेल ग्रीस करके रखेंगे, अब चली मोमोस में स्टफिंग, मोमोस फ्टफिंग करते हैं, चोटी चोटी पूरी बेलकर स्टफ करना है, आप इसे किसी भी शेप में बना सक करते हैं, यह देखिए, यह दूसरा शूप मैं बतारी हूं आपको, पानी मोबल चुका है, इसे मैं जाली में बढ़ाया है, डग देती है, यह चटनी के लिए मैंने उबाला था, उसे एक जाली में डाल कर पीस लेते हैं, मूमोस रडी है, आपके बनाईए, सोप के साथ, वह बहुत पेस्टी मोमोस है, ज़रू ट्राय करें, थैंक्यू,